लास्ट की कुछ वीडियो में मैंने ESP board के ऊपर वीडियो बनाया, उसमें हमने देखा कि E S P eight two six six, E S P thirty two board को हम लोग कैसे प्रोग्राम करते हैं एंड्रॉयड फ़ोन से। आज की वीडियो में हम लोग फिर से कंटिन्यू करने वाले हैं arduino programming टॉपिक के ऊपर। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ, क्योंकि मैं बहुत सारे वीडियो में प्रॉमिस किया था कि मैं प्रैक्टिकल वीडियो लाऊंगा, क्योंकि मैं फ़ोन से शूट कर, करता हूँ, इस वजह से मैं एक साथ दो चीज़ नहीं कर सकता हूँ, इसीलिए मैं अपने फ़ोन से एक फ़ोन से शूट कर रहा हूँ और एक फ़ोन से मैं अपने कोड को अपलोड करूँगा। तो चलिए गाइस, वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले आज मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि आज मैं, आज की इस वीडियो में मैं दो प्रैक्टिकल टॉपिक को टच करने वाला हूँ, यानी कि दो कोड बनाऊंगा, उसको अपने arduino में अपलोड करूंगा। तो बस यही कहना था। और दूसरी बात कहना है कि आप लोगों को थोड़ा सा अनजान सा, स्ट्रेंज सा लगता होगा कि ये कौन सा बोर्ड है मेरे पास। तो आप लोग देख सकते हैं ये arduino नैनो है मेरे पास, जिसका मैंने माइक्रो कंट्रोलर निकाल दिया है। और इसमें आप लोग देख सकते हैं मैंने एटमेगा थ्री टू एट लगा कर रखा है इसको प्रोग्राम करने के लिए। तो गाइज़, इसको मैं कैसे प्रोग्राम करता हूँ सबसे पहले आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। अगर इसका वीडियो आप लोग देखना चाहते हैं, मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइज़ चलिए अब हम लोग अपने वीडियो को शुरू करते हैं।
ये हम लोग सबसे पहले हम लोग अपना सबसे पहला प्रोग्राम हम लोग लिखना शुरू करते हैं। तो आ, सबसे पहला जो प्रोग्राम हम लोग का होने वाला है वो होने वाला है LED blink का, जो कि मैंने पहले ही आ, बहुत सारे वीडियो में बताया है। आज भी मैं उसी से शुरुआत करने वाला हूँ, उसके बाद मैं दूस-, दूसरे कोड की तरफ जाऊँगा। तो चलिए गाइज, हम लोग सबसे पहले अपना पहला प्रोग्राम हम लोग लिखते हैं, जो कि LED blink का प्रोग्राम होने वाला है। गाइज, हम लोग कोई भी प्रोग्राम, प्रोग्राम लिखते हैं arduino के लिए या ESP board के लिए, कोई सा भी बोर्ड हो, डेवलपमेंट बोर्ड, तो उसके लिए हम लोग प्रोग्राम लिखते हैं। तो हम लोग को एक माइंड में रखना पड़ता है कि कौन से उसके पिन से हम लोग क्या यूज़ लेने वाले हैं, क्या वो इनपुट रहेगा या क्या वो आउटपुट रहेगा। तो वो हम लोग के ऊपर डिपेंड करता है कि हम लोग कौन सा प्रोग्राम लिख रहे हैं, किस पर्पज़ के लिए हम प्रोग्राम बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे LED के पिन्स के बारे में, सॉरी डेवलपमेंट बोर्ड, जैसे कि arduino हो गया, ESP board हो गया, ये सारे डेवलपमेंट बोर्ड होते हैं, इसके बारे में। तो हम लोग बात कर रहे हैं arduino के बारे में। तो arduino में बेसिकली जो पिन्स होते हैं वो 14 पिन होते हैं डिजिटल के लिए, 6 पिन होते हैं इसमें एनालॉग के लिए। तो एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं हम लोग, मैं कोई पिन सेलेक्ट कर रहा हूँ, LED blink का प्रोग्राम है, तो मान लीजिए LED पिन मैंने 10 सेलेक्ट कर लिया। मैंने सेलेक्ट किया है arduino में पिन नंबर 10 जो है उसमें LED आउटपुट लगेगा, मतलब कि एक LED उसमें मैं पिन नंबर 10 पर लगाऊंगा, LED का प्लस और LED का माइनस जो है ग्राउंड में कनेक्ट होगा। तो यहाँ तक मैं समझता हूँ कि आप लोगों को बातें क्लियर हो गई होगी। तो चलिए हम लोग इसको अपने कोड में कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं। हम लोग पिन नंबर 10 को सेलेक्ट करने वाले हैं। तो इसको लिखने का दो, दो तरीका है, मतलब कि इसको डिफाइन करेंगे हम लोग अपने कोड में, हम लोग अपने कोड को बताएंगे कंपाइलर को कि हाँ मैं पिन नंबर 10 को मैं अपने कोड में यूज़ करने के लिए ले रहा हूँ। तो इसको लिखने का दो तरीका है। सबसे पहला मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, हम लोग लिखते हैं हैश हैश डिफाइन से भी हम लोग लिख सकते हैं। तो एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए हैश डिफाइन मैंने लिखा, उसके बाद एलईडी भी लिख सकते हैं, इसका कुछ भी नाम दे सकते हैं, एलईडी हो गया। इसे हम लोग कहते हैं आइडेंटिफायर, मतलब इससे पहचाना जाएगा हम लोग जो भी प्रोग्राम में हम लोग लिख रहे हैं, जो भी हम लोग arduino को जो प्रोग्राम को हम लोग बता रहे हैं कि हाँ हम लोग का ये जो पिन नंबर है इसका हम नाम दे रहे हैं इसको। तो हैश डिफाइन एलईडी मैंने ये नाम दिया है, ये हो गया इसका हैश डिफाइन प्रोटोकॉल हो गया, एलईडी मैंने इसको नाम दिया, आइडेंटिफायर दिया। अब यहाँ पे हम लोग जैसे लिखेंगे इसमें हम लोग असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ नहीं करेंगे, इसमें हम लोग डायरेक्ट हम लोग जो भी पिन को सेलेक्ट किया है वहाँ वहाँ पे इसको हम लोग लिख देंगे। जैसे मैंने अभी बताया पिन नंबर टेन को मैंने सेलेक्ट किया आउटपुट के लिए, पिन नंबर टेन। तो इतना हम लोगों को करना है डिफाइन करने के लिए। अब दूसरा तरीका क्या होता है, दूसरा तरीका से हम लोग करते हैं वेरिएबल बनाकर, जैसे इंट एलईडी। अब इसमें हम लोग असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ करते हैं, इंट एलईडी इक्वल टू, अब पिन नंबर हम लोग जो भी सिलेक्ट कर रहे हैं उसको हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे। मान लीजिए हम लोगों ने पिन नंबर टेन को सिलेक्ट किया, पिन नंबर टेन लिखा हमने। अब यहाँ पे एक बात गौर करने वाली है कि हम लोगों को अगर कोई सा भी लाइन हम लोग दे रहे हैं स्टेटमेंट का या कुछ भी डिफाइन कर रहे हैं हम लोग वेरिएबल के तौर पे, तो हम लोग इसको टर्मिनेट करने की ज़रूरत होती है। तो इसको टर्मिनेट करेंगे हम लोग सेमी कोलन से। अगर हम लोग सेमी कोलन देना भूल जाते हैं तो हम लोगों को कंपाइलेशन में एरर आ सकता है। तो बहुत सारे लोग जो भी कोड लिखते हैं खुद से या कुछ भी कोड में एडिटिंग करते हैं तो उनसे क्या होता है कि कहीं कहीं पे सेमी कॉलन छूट जाता है, तो इस वजह से एरर आ जाता है। तो इस बातों को आप लोग ध्यान रखना। तो गाइज़ ये हो गया दो तरीका हम लोगों को पिन नंबर डिफाइन करने का। अब तो मैं लिखना चाहूँगा इसको कोई एक सा, कोई एक तरीका को हम लोग इसमें रखते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं कि मैं रखने वाला हूँ हैश डिफाइन वाले को। अब तो मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया हैश डिफाइन एलईडी टेन। अब इसको हम लोग सेटअप करेंगे। सेटअप कहने का मतलब कि हम लोग अब प्रोग्राम को बताएंगे कि ये इनपुट रहेगा या आउटपुट रहेगा। तो इसके लिए हम लोग सिंपली सा लिखेंगे वॉइड सेटअप, वॉइड सेटअप लिखेंगे। अब इसको लिखने का कुछ प्रोटोकॉल इस टाइप से है, वॉइड लिखेंगे, स्पेस देकर सेटअप लिखेंगे, इसमें सब स्मॉल लेटर में होगा, सब लोअर केस से। उसके बाद हम लोग देंगे पैरेंथेसिस देंगे हम लोग। अब पैरेंथेसिस देंगे ओपन और क्लोज। उसके बाद हम लोग कर्ली ब्रैकेट हम लोग इसके जस्ट बाद से भी स्टार्ट कर सकते हैं, या प्रोग्राम को और ब्यूटीफुल बनाने के लिए हम लोग इंटर देकर हम लोग नीचे से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं जहाँ तक जो भी प्रोग्राम लिखता हूँ मैं एक लाइन नीचे से स्टार्ट करता हूँ। यहाँ से मैं कर्ली ब्रैकेट देने वाला हूँ।
अब मैंने यहाँ कर्ली ब्रैकेट दे दिया। अब इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर हम लोग सेटअप करेंगे। जैसे अब हम लोग कंपाइलर को अपने प्रोग्राम को बताएंगे पिन मोड। अब हम लोग इसके अंदर पैरेंथेसिस देंगे। अब पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग लिखेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ दिया LED आइडेंटिफायर दिया, मतलब पिन नंबर टेन को हम लोग एक नाम दे दिया है LED नाम। आप लोग इसको कुछ भी दे सकते हैं। तो यहाँ हम लोग सिंपली सा लिखेंगे LED। अब हम लोग कॉमा देंगे। अब कॉमा देने के बाद हम लोग लिखेंगे कि वो क्या रहेगा, इनपुट रहेगा या आउटपुट रहेगा। तो मैं यहाँ पे आउटपुट दे रहा हूँ क्योंकि मुझे LED को ग्लो करवाना है। अगर एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए मैं कोई स्विच इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्यों arduino में स्विच कनेक्ट होगा, उसके बाद LED ऑन होगा, तो यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा इनपुट। लेकिन अभी मैं LED कनेक्ट कर रहा हूँ तो इसके लिए आउटपुट लिखूँगा मैं। तो यहाँ पे आउटपुट लिखने का प्रोटोकॉल है, यहाँ पे सब कैपिटल लेटर में होगा, सब अपर केस में होगा। अब यहाँ हम लोग इसको सेमी कॉलन से टर्मिनेट करेंगे। अब ये हो गया वाइड सेटअप के अंदर हम लोगों ने स्टेटमेंट लिखा पिन मोड LED आउटपुट। अब हम लोगों ने कंपाइलर को बता दिया है कि LED नाम का जो हम लोगों ने डिफाइन किया ऊपर LED ten, pin number ten, वो क्या होगा, आउटपुट होगा। अब हम लोग इस कर्ली ब्रैकेट के बाहर आएंगे। हम लोग यहाँ तक तो हम लोग समझ चुके होंगे कि कौन कौन सा लाइन क्या काम करेगा, कौन सा कोड क्या काम कर रहा है। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं LED blink का प्रोग्राम हम लोग बना रहे हैं। अगर मान लीजिए हम लोग यहाँ तक प्रोग्राम लिखकर छोड़ देते हैं, तो अगर हम लोग कंपाइल करते हैं इसको, तो गाइस अब हम लोग यहाँ से कंपाइल करना स्टार्ट करते हैं। अब देखिए क्या होता है यहाँ। अब यहाँ पे हम लोगों को कंपाइलेशन एरर आ रहा है। वो क्यों आ रहा है? क्योंकि हम लोग कोई भी, कोई सा भी arduino प्रोग्राम या ESP बोर्ड का प्रोग्राम लिख रहे हैं तो उसमें दो फंक्शन देना ज़रूरी है। फंक्शन कहने का मतलब आप लोग एक फंक्शन देख सकते हैं ऊपर में वॉइड सेटअप, और दूसरा होता है वॉइड लूप। हम लोग प्रोग्राम में कुछ भी यूज़ करें या ना करें, इन दो फंक्शंस को लिखना ज़रूरी है। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग देख दे रहे हैं वॉइड वॉइड लूप नाम का फंक्शन मैंने बनाया। अब इसको प्रोटोकॉल फॉलो करते हुए हम लोग, तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने वॉइड लूप नाम का एक फंक्शन बना लिया। अब चलिए हम लोग इसको प्रोग्राम कंपाइल करते हैं। कंपाइलेशन फिनिश्ड। तो गाइज़ यहाँ आप लोग देख सकते हैं हमारा कंपाइलेशन फिनिश हो चुका है। तो यहाँ से आप लोग जान जाएंगे कि कुछ कुछ जो हम लोग गलतियाँ करते हैं अपने प्रोग्राम लिखने टाइम। मान लीजिए हम लोगों ने कोड लिखा कि हम लोगों को कोड एक बार रन कराना है, तो हम लोग तो वॉइड सेटअप के अंदर बहुत ही प्यार से लिख देते हैं सारे कोड को, सारे स्टेटमेंट को, लेकिन हम लोग वॉइड लूप देना भूल जाते हैं। तो इस केस में हम लोगों को एरर देखने को मिलता है। तो गाइज़ कुछ बातें हैं जो आप लोगों को ध्यान रखना है कोड लिखने के टाइम। तो गाइज़ अब हम लोग अपने वापस से टॉपिक के ऊपर आते हैं। तो हम लोग क्या लिख रहे थे, LED blink का प्रोग्राम बना रहे थे।
तो LED blink के प्रोग्राम में ब्लिंक करेगा मतलब कि कंटिन्यूअस रन होता रहेगा। तो इसको हम लोग, आप लोगों को नाम से ही पता चल रहा है कौन से फंक्शन में आप लोगों को लिखना है। सेटअप के अंदर क्या होगा कि हम लोग जो भी लाइंस ऑफ कोड लिखते हैं वो सिर्फ एक बार के लिए रन होगा। अगर हम लोग इतने ही कोड को हम लोग अपने arduino में अपलोड कर देते हैं तो पिन नंबर टेन पे जो LED लगा हुआ होगा वो सिर्फ एक बार ग्लो होकर रह जाएगा, मतलब कि सिर्फ ग्लो ही ऑन रहेगा, ऑफ नहीं होगा। और अगर हम लोग इसको कंटिन्यूअस हम लोग इसको on off on off on off करवाना चाहते हैं तो हम लोगों को लूप नाम के फंक्शन के अंदर हम लोगों को कोड लिखना पड़ेगा। अब कोड लिखने का प्रोटोकॉल क्या है, तो चलिए हम लोग लिखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं digital Write. Digital Write ये हो गया इसका प्रोटोकॉल। अब पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग लिखेंगे digital Write मतलब डिजिटली वो LED ग्लो होगा। अब analog write क्या होता है मैं आगे की वीडियो में समझाऊंगा, क्योंकि अभी प्रैक्टिकल वीडियो चलने वाली है इस मेरे चैनल पे, तो आप लोग टेंशन मत लेना। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे digital Write. अब क्या होगा कि digital Write हम लोगों को LED को ग्लो करवाना है बल्ब को। तो हम लोगों ने ऊपर बनाया था LED टेन, मतलब कि पिन नंबर टेन को हम लोगों ने नाम दिया था LED। तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं LED को। हम लोग LED लिखेंगे, उसके बाद कॉमा देंगे। अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे हाई, उसके बाद हम लोग सेमी कोलन से इसे टर्मिनेट करेंगे। अब इस केस में इस लाइन में क्या होगा कि हमारा प्रोग्राम समझेगा digital Write मतलब कि इसको LED जो है इसको हाई कर देना है एक बार। अब जैसे ही हाई होगा हम लोग कुछ टाइम के लिए इसको होल्ड करके रख सकते हैं, मतलब कि मान लीजिए ऑन हुआ तो हम लोग कुछ भी टाइम दे सकते हैं, एक मिनट, दो मिनट, एक सेकंड, दो सेकंड, आपके ऊपर डिपेंड करता है कितने बार, कितने टाइम के लिए आप, आप लोग इसको हाई रखते हैं। तो हम लोग इंटर देकर नीचे आएंगे। अब हम लोग लिखेंगे डिले, डिले फंक्शन का यूज़ करेंगे। डिले फंक्शन क्या होता है ये मैंने आप लोगों को पहले ही वीडियो में समझा चुका हूँ, तो मुझे नहीं लगता कि इस वीडियो में मुझे इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत होगी। तो अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो देखना है तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप लोग वहाँ से जाकर आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो अभी हम लोग चलते हैं डिले वाले फंक्शन के ऊपर। डिले फंक्शन देंगे, डिले नाम देंगे हम उसका। उसके बाद हम लोग लिखेंगे पैरेंथेसिस के अंदर, अगर मान लीजिए हम लोग वन थाउजेंड देते हैं, वन थाउजेंड में क्या होगा, इसे सबसे पहले हम लोग टर्मिनेट कर देते हैं सेमी कोलन से। वन थाउजेंड मतलब कि वन थाउजेंड ये मिली सेकेंड है, यानी कि मैंने यहाँ पे लिखा है वन थाउजेंड, तो ये एक सेकंड के लिए ऑन होगा, सिर्फ एक सेकंड के लिए। और अगर हम लोग इसमें टाइम को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, अगर हम लोग यहाँ पे एक ज़ीरो और दे देते हैं तो टेन हो जाएगा, ten thousand, ten thousand divided by eight thousand, तो दस सेकेंड रिजल्ट जो आएगा, तो यानी कि LED जो है दस सेकंड के लिए ऑन होगा। लेकिन इसके बाद भी ये ऑन, अगर हम लोग ऐसे ही प्रोग्राम को अपलोड कर देते हैं तो हमारा जो एलईडी है सिर्फ ऑन होकर रह जाएगा, क्योंकि हम लोगों ने इसको ऑफ नहीं किया। तो 10 सेकंड तो ऑन होगा, उसके बाद फिर ऑन रह जाएगा। तो हम लोगों को एलईडी को ब्लिंक करवाना है। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग फिर से लिखेंगे digital Write. तो गाइज अब हम लोग लिखेंगे digital Write फिर से, digital Write, सॉरी। अब गाइज मैंने यहाँ पे कुछ गलतियाँ की अभी अभी जस्ट पहले मैंने डिजिटल लिखा, आ, सब लोअर लोअर केस से मैंने डिजिटल लिखा, लेकिन जैसे डिजिटल लिखेंगे उसके बाद फिर राइट का जो डब्ल्यू होगा वो कैपिटल हो जाएगा, यानी अपर केस से लिखेंगे। तो ये इसका कुछ प्रोटोकॉल है। अब हम लोग पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग लिखेंगे फिर से एलईडी कॉमा लो। अब इससे क्या होगा, इसको हम लोग टर्मिनेट करेंगे। अब हमारा प्रोग्राम क्या समझेगा कि अगर 10 सेकंड के लिए एलईडी तो हाई हो गया, अब एलईडी को हम लोगों को लो कर देना है। लो मतलब एलईडी ऑफ हो जाएगा। तो हम लोग इसको भी टाइम दे सकते हैं, मान लीजिए 2 सेकंड, 3 सेकंड, 10 सेकंड, 1 मिनट, 2 मिनट, 1 घंटा, वो आप लोग अपने हिसाब से कैलकुलेट करके इसमें डिले फंक्शन के अंदर नंबर को ऐड कर सकते हैं। तो 10 सेकंड के लिए मैंने एलईडी को हाई कर दिया। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग डिले फंक्शन का फिर से यूज़ करेंगे, डिले। अब पैरेंथेसिस के अंदर मैं चाहता हूँ कि 10 सेकंड के लिए एलईडी तो हाई हो गया, लेकिन एलईडी जब लो हो तो सिर्फ 1 सेकंड के लिए हो। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं मैंने 1000 दिया है। अब ये पूरा का प्रो, प्रोग्राम जो है 10 सेकंड के लिए एलईडी को ऑन रखेगा और सिर्फ 1 सेकंड के लिए एलईडी को लो रखेगा। तो गाइज़ इस कोड को हम लोग चलिए हम लोग अपने arduino में प्रोग्राम करके देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है।
तो गाइस अब हम लोग देख सकते हैं कि arduino के पिन नंबर टेन को हम लोगों ने सेलेक्ट किया है एलईडी के लिए। तो चलिए हम लोग अपने कनेक्शन को कर लेते हैं सबसे पहले। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं मैंने एक ब्लर एलईडी लिया। इससे होगा क्या कि आप लोगों को कैमरे में भी साफ-साफ दिखेगा कि एलईडी ग्लो हो रहा है। तो चलिए हम लोग अपने ब्रेडबोर्ड में इसको फिक्स करते हैं। तो गाइस ब्रेडबोर्ड में फिक्स करने के लिए हम लोग जो लॉन्ग लेग है हम लोग इसमें इसको कनेक्ट करेंगे arduino के पिन नंबर टेन से, और जो शॉर्ट लेग है इसके एलईडी का इसको हम लोग एक हंड्रेड ओम्स के रजिस्टर से ग्राउंड करेंगे। तो चलिए हम लोग कनेक्शन कर लेते हैं इसका। तो गाइस अब आप, आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको पावर कनेक्शन के लिए दे दिया है और एक ग्राउंड कनेक्शन के लिए हम लोगों ने ब्रेडबोर्ड को पावर अप करने के लिए दे दिया है। तो अब हम लोग चलिए अपने प्रोग्राम को अपने arduino में अपलोड करते हैं। तो अपलोड करने के लिए सबसे पहले हम लोग प्रोग्राम को कंपाइल करेंगे।
तो गाइज़ आप लोग जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमारा प्रोग्राम जो है कंपाइल हो गया, कंपाइलेशन फिनिश। अब हम लोग इसको अपलोड करेंगे। तो गाइज़ जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारा बोर्ड पावर अप हो चुका है। अब हम लोग अपने प्रोग्राम को अपलोड करेंगे। तो अपलोड करने के लिए हम लोग यहाँ पे एक आइकन दिख रहा है डाउनलोड वाला, यहाँ से हम लोग इसको प्रेस करेंगे। अब यहाँ से हम लोग इसको ओके कर देंगे। तो कुछ केसेस में हम लोगों को एरर देखने को मिलेगा। तो हम लोगों को करना क्या है, arduino में जो रीसेट बटन है हम लोगों को उसको दबाए रखना है। उसके बाद हम लोग प्रोग्राम को अपलोड फिर से करेंगे। तो हमारा प्रोग्राम अपलोड हो चुका है। चलिए हम लोग बेटर रिजल्ट के लिए हम लोग हम लोग अपने लाइट्स को ऑफ करते हैं। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 10 सेकंड के लिए एलईडी ऑन हो रहा है, 1 सेकंड के लिए एलईडी ऑफ हो जा रहा है।
तो गाइस अभी हम लोगों ने देखा LED blink का प्रोग्राम कैसे काम करता है। इसके अंदर जो भी कोड, लाइंस ऑफ कोड है, हम लोगों ने उसको अलग-अलग अलग-अलग तोड़कर समझा कि कैसे ये सब काम करता है। तो गाइस आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एलईडी वाला LED blink जो प्रोग्राम है वो कैसे काम करता है। अब हम लोग नेक्स्ट जो प्रोग्राम है led fade का, तो इसको हम लोग समझते हैं कि ये कैसे काम करता है। led fade का एग्जाम्पल से हम लोग समझेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हम लोग का led fade. अब ये क्या होता है? led fade कहने का मतलब कि आप लोगों ने बहुत सारे जगह देखा होगा कि एलईडी है या कोई सा भी बल्ब है, वो धीमे धीमे जो ग्लो करके वो हाई होता है, फिर लो होता है, फिर हाई होता है, फिर लो होता है। तो अभी इस वीडियो में मैं बेसिक बता रहा हूँ, तो हम लोग सिर्फ उसको हाई करने के लिए जानेंगे कि वो धीरे धीरे हाई कैसे होगा। तो हम लोग इसी का प्रोग्राम हम लोग आज की वीडियो में बनाने वाले हैं। तो चलिएगा इस प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करते हैं। तो प्रोग्राम लिखने के लिए हम लोगों को arduino में मैं फिर से पिन नंबर टेन को सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो इसके लिए मैं अब जो डिफाइन करने वाला हूँ मैं इंटीजर वेरिएबल बनाकर, तो सबसे पहले मैं लिखूँगा इंट, मैं इसका आइडेंटिफायर दे देता हूँ fade LED, fade LED equal to ten, semicolon से टर्मिनेट करेंगे। अब इसमें मैंने प्रोग्राम को कहा है कि पिन नंबर टेन जो है मैं उसको fade एलईडी के लिए यूज़ कर रहा हूँ। अब हम लोग वॉइड सेटअप के अंदर इसको सेटअप करेंगे, प्रोग्राम को बताएंगे कि ये आउटपुट है कि इनपुट है। तो एलईडी को फेड करना है यानी कि आउटपुट ही देना है हम लोगों को। तो सिंपली से हम लोग लिखेंगे वॉइड सेटअप। अब इसमें मैंने प्रोग्राम को बता दिया है कि fade एलईडी नाम का जो वेरिएबल है, जो भी मैंने डिफाइन किया पिन नंबर को, वो आउटपुट रहेगा। अब हम लोग नेक्स्ट लाइन में चलेंगे। अब वॉइड सेटअप नाम का हम लोग हम लोग फंक्शन बनाएंगे, उसके अंदर हम लोग जो भी रिपीटेटिव जो भी स्टेटमेंट है हम लोग उसको लिखते हैं वॉइड सेटअप वॉइड लूप नाम के वॉइड लूप नाम के फंक्शन के अंदर।
अब मुझे एलईडी को फेड कराना है, यानी कि वो एक एक रफ्तार से ग्लो होगा, धीमे धीमे ग्लो होकर वो हाई मतलब हाई हो जाएगा, बहुत तेज़ ग्लो करेगा, उसके बाद फिर फिर से वो लो हो जाएगा, फिर से ग्लो करेगा, बहुत धीमे धीमे होकर हाई हो जाएगा। तो इसके लिए मैं फॉर लूप का यूज़ करूँगा। अब फॉर लूप का हम लोग असल में यूज़ यहाँ पे सीखेंगे कि फॉर लूप कैसे काम करता है। ऐसे तो फॉर लूप का और भी बहुत सारे केस में यूज़ होता है, सिर्फ एलईडी को फेड करने के लिए यूज़ ही नहीं करते हम लोग, बहुत सारे काम में यूज़ करते हैं हम लोग इसका, बहुत सारे पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं। तो अभी मैं फॉर लूप का यूज़ करूँगा एलईडी को फेड करने के लिए। तो हम लोग लिखेंगे, तो हम लोग सिंपली सा लिखेंगे फॉर, जो भी प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करते हुए फॉर लिखेंगे, उसके बाद फिर पैरेंथेसिस देंगे। अब इसके अंदर हम लोग एक वेरिएबल बनाते हैं इंट आई। ज़्यादातर प्रोग्रामर आई को प्रेफर करते हैं, इंट आई, वो पता नहीं क्यों होता है, लेकिन बहुत सारे प्रोग्रामर आई को यूज़ करते हैं, तो मैं भी आई को ही यूज़ कर रहा हूँ कन्वीनियंस के लिए, बहुत सारे लोगों को समझ में आ जाता है इससे। आप लोग यहाँ पे जे भी ले सकते हैं, यहाँ पर के भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, तो मैं आई को यूज़ कर रहा हूँ। फॉर इंट आई देंगे। अब यहाँ पे हम लोग इसको अभी इस लाइन को हम लोग टर्मिनेट नहीं करेंगे। फॉर इंट आई लिखा हम लोगों ने। अब आई को हम लोग मान लीजिए ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं। अब जो यहाँ पे वैल्यू समझने वाली है थोड़ी सी, मैं आप लोगों को समझाता हूँ। एलईडी मान लीजिए ऑफ है तो वो किस स्टेट में है, ज़ीरो स्टेट में है, मतलब कि वो ज़ीरो होगा। ऑफ है तो ज़ीरो है। अब वो जब ऑन हो जाएगा तो वो अगर हम लोगों को धीरे धीरे ऑन करना है, अगर एलईडी एकदम ऑन है तो वो 255 स्टेट में है, मतलब कि उस उसने वैल्यू जो स्टोर किया हुआ है 255 है। अगर हम लोग फेड करा रहे हैं तब बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आया होगा, तो मैं फिर से इसको समझा समझाता हूँ। मान लीजिए मेरे घर में जो बल्ब है वो अभी ऑफ़ है, मैंने उसको ऑन नहीं किया, तो वो क्या है, ज़ीरो स्टेट में। लेकिन जैसे ही मैंने उसको ऑन किया तो उसका जो पिक ब्राइटनेस है, जो वैल्यू है, वो 255 भी हो सकता है, उससे कम भी हो सकता है, लेकिन मैं रखना हूँ यहाँ पे 255, क्योंकि उसका मैक्सिमम जो ब्राइटनेस है 255 तक ही जाता है। इसको हम लोग और अच्छे से समझेंगे। मैं मेमोरी programming, जो भी मेमोरी से रिलेटेड, कंप्यूटर मेमोरी से रिलेटेड वीडियो लाने वाला हूँ, तो उसके अंदर हम लोग और अच्छे से समझने वाले हैं कि 255, 0, 1 जो भी कंप्यूटर लैंग्वेज है ये सब कैसे काम करता है, क्या होता है। तो अभी के लिए हम लोग देखें for int I is equal to zero, I is equal to zero, मतलब यहाँ से नाम का जो वेरिएबल है ज़ीरो से स्टार्ट होगा, मतलब कि वो ऑफ रहेगा। हम लोग सिंपली सा ऑफ से स्टार्ट करेंगे, वो धीरे धीरे ऑन होगा, वो हाई हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग सेमी कॉलन से टर्मिनेट करेंगे इस लाइन को। अब उसके बाद लिखेंगे फिर से I is less than 255। अब इसको हम लोग फिर से सेमी कॉलन से टर्मिनेट करेंगे। अब इसमें इस प्रोग्राम में क्या कहा जा रहा है कि आई की जो वैल्यू है ज़ीरो से स्टार्ट होगी, 255 जैसे पहुँचे, 255 तक पहुँचेंगे आई की वैल्यू। मतलब कि जो हमारे एलईडी का ब्राइटनेस है वो धीरे धीरे मतलब ज़ीरो से स्टार्ट होकर वन होगा, टू होगा, थ्री होगा और ऐसे ऐसे करके वो 254 तक जाएगा। अगर हम लोग चाहते हैं कि यहाँ पे ये 255 को भी टच करे तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, हम लोग यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ कर लेंगे। तो अब इस केस में क्या होगा कि जो ब्राइटनेस है एलईडी का वो ज़ीरो से स्टार्ट होगा, 255 तक जाएगा। उसके बाद इंक्रीमेंट ऑपरेटर का हम लोग यूज़ करते हैं क्योंकि ये इंक्रीमेंट होगा, बढ़ता जाएगा ज़ीरो वन टू थ्री। तो हम लोग, हम लोगों ने आई नाम का वेरिएबल बनाया तो सिंपली सा आई लिखेंगे, उसके बाद फिर प्लस प्लस दे देंगे। ये हो गया लिखने का कुछ इस टाइप से प्रोटोकॉल हम लोग फॉलो करके फॉर लूप को लिखते हैं। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग आएंगे, उसके बाद कर्ली ब्रैकेट के अंदर हम लोग लिखेंगे analog write.
गाइस यहाँ पे मैंने analog write लिखा। अब बहुत सारे लोगों को पता होगा कि एनालॉग और डिजिटल क्या होता है, तो उनको कोई डाउट नहीं होगा। लेकिन बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है कि एनालॉग क्या है, डिजिटल क्या है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो अगर इन दोनों में डिफरेंस के बारे में जानना है तो मैं इसके लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो में अगर मैं उसको बताने लगा तो फिर ये वीडियो कंप्लीट नहीं हो सकेगा, फिर मैं उसी को बताने लग जाऊंगा। तो गाइज़ अगर आप लोगों को इन दोनों के बीच में डिफरेंस जानना है तो थोड़ा सा आप लोग वेट कर लीजिए, मैं इसके ऊपर भी वीडियो लाऊंगा, आप लोगों को पता चल जाएगा कि एनालॉग क्या है, डिजिटल क्या है। तो अभी सिर्फ हम लोग देखते हैं कि हम लोग को एलईडी को जो फेड करना है तो उसके लिए हम लोगों को यहाँ पे लिखना है analog write.
उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग लिखेंगे हम लोगों को कौन सा fade LED नाम का जो वेरिएबल बनाया था उसको हम लोगों को फेड कराना है। तो हम हम लोग लिखेंगे यहाँ पे fade fade LED, उसके बाद कॉमा देने के बाद लिखेंगे हम लोग आई, इसको सेमी कोलन से हम लोग टर्मिनेट करेंगे। अब इस लाइन में क्या होगा, analog write हम लोग फंक्शन का यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग पैरेंथेसिस के अंदर fade LED नाम का जो वेरिएबल बनाया है जो कि पिन नंबर टेन पे है, पिन नंबर टेन का जो हम लोग ने नाम दिया है, जो कि पिन नंबर टेन का हम लोगों ने नाम दिया है fade LED. अब उसमें क्या होगा, ये जो analog write नाम का फंक्शन है, जो भी फॉर लूप में जो वैल्यू है वो उसको प्रिंट करेगा। मतलब कि जब हम लोगों ने कोड को अपलोड किया arduino राइट arduino में, arduino राइट से arduino में, तो जब कोड स्टार्ट होगा रन होना तो सबसे पहले एलईडी ऑफ होगा, उसके बाद फिर ऑन होगा धीरे धीरे एलईडी के value one two three four five six and so on करते करते वो टू फिफ्टी फाइव तक जाएगा। उसके बाद फिर एलईडी, फिर से एलईडी लो होगा, फिर से ज़ीरो से वन टू थ्री फोर फाइव। अब इसमें हम लोगों ने एक बात नोटिस किया कि डिले फंक्शन का यूज़ क्यों नहीं किया। अगर हम लोग यहाँ पे डिले फंक्शन का यूज़ नहीं करते हैं तो क्या होगा कि हम लोगों को दिख नहीं पाएगा कि एलईडी कब ऑन हो रहा है कब ऑफ हो रहा है। तो हम लोग यहाँ पे इस पैरेंथेसिस करली सॉरी करली ब्रैकेट के बाहर हम लोग एक डिले फंक्शन का यूज़ करेंगे। डिले हम लोग लिखते हैं फाइव देते हैं यहाँ पे, डिले फाइव मतलब कि फाइव मिली सेकेंड का हम लोग डिले रखते हैं। अब फाइव मिली सेकेंड का क्यों ही रखेंगे हम लोग, वन थाउजेंड भी रख सकते थे। अगर हम लोग वन थाउजेंड रखेंगे तो ये बहुत लंबा टाइम लेगा। अब आ, मैं आप लोगों को और अच्छे से समझाता हूँ। मान लीजिए हम लोगों ने इस कोड को अपलोड किया तो क्या होगा, सबसे पहले एलईडी का एलईडी का जो वैल्यू है, यहाँ से एलईडी का वैल्यू ज़ीरो होगा। अब उसके बाद ज़ीरो होगा, ये एलईडी इंट आई का वैल्यू ज़ीरो होगा। अब नेक्स्ट लाइन में हमारा प्रोग्राम आएगा analog write fade LED में जो ज़ीरो का जो आई का जो वैल्यू है ज़ीरो, उसको प्रिंट करेगा, मतलब कि फीड करेगा उसको, तो एलईडी ज़ीरो रहेगा। उसके बाद हम लोगों का प्रोग्राम पाँच मिली सेकेंड के लिए डिले करेगा। अब मान लीजिए यहाँ पे मैंने वन थाउजेंड लगा दिया, यहाँ पे पाँच को हटा के वन थाउजेंड कर दिया। अब क्या होगा, वन थाउजेंड टाइम के लिए वो वन थाउजेंड मिली सेकेंड के लिए डिले होगा, मतलब एक सेकंड के लिए डिले होगा। फिर से हमारा प्रोग्राम ऊपर जाएगा, फिर से आई की वैल्यू को क्या करेगा, इंक्रीमेंटर ऑपरेटर हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ किया है इसका, तो ये इंक्रीमेंट करता जाएगा। अब नेक्स्ट केस में क्या होगा, आई का वैल्यू वन हो जाएगा। अब जैसे ही वन होगा नेक्स्ट लाइन में हमारा प्रोग्राम आएगा। उसके बाद फिर anal analog write fade LED का जो वैल्यू है वन कर देगा। अब नेक्स्ट लाइन में फिर आएगा, फिर डिले रखेगा वन थाउजेंड मिली सेकेंड का। तो हम लोग इसको बहुत ही लंबे टाइम पे देख सकते हैं कि हमारा एलईडी जो है fade हो रहा है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिया है फाइव मिली सेकेंड, यहाँ पे मैंने लिया है फाइव मिली सेकेंड। तो गाइज जितना ज़्यादा हम लोग डिले में टाइम बढ़ाएंगे, नंबर बढ़ाएंगे, उतना ही ज़्यादा हम लोगों को टाइम लगेगा देखने में कि एलईडी fade हो रहा है। तो गाइज अब हम लोग चल चलिए इसको कंपाइल करते हैं। कंपाइलेशन फिनिश हो चुका है। अब हम लोग इस कोड को अपलोड करते हैं, अपलोड करके देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है।
तो गाइस चलिए हम लोगों का दूसरा प्रोग्राम जो है रेडी है। Same number same pin number पे हम लोगों ने एलईडी को कनेक्ट किया पिन नंबर टेन पे ही। तो अब हम लोग प्रोग्राम को कंपाइल करेंगे, उसके बाद फिर अपलोड करेंगे प्रोग्राम को। अब हमारा प्रोग्राम जो है कंपाइल फिनिश हो चुका है। अब इसको हम लोग अपलोड करेंगे।
तो गाइस जैसा कि हम लोग देख सकते हैं अब हमारा प्रोग्राम जो है अपलोड हो चुका है और एलईडी जो है फेड होना स्टार्ट हो चुका है। तो हम लोग चलिए फिर से लाइट को ऑफ करते हैं हम लोग। तो गाइस अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो एलईडी है पूरी तरीके से फेड होते हुए दिख रहा है। तो गाइस ये था दो सिंपल प्रोग्राम जो कि हमने आज इस वीडियो में सीखा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इससे थोड़ा अलग लेवल का प्रोग्राम सीखेंगे और जानेंगे कि हम लोग प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं I O T devices Arduino E S P board के लिए। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।